financial year 2024 और 2025 में आपका income tax कैसे calculate होगा Excel calculator की मदद से हम देखने वाले हैं आज के इस वीडियो में इसके साथ साथ क्या income tax lab rates हैं किस तरीके से आप tax rebate under section 87A का फायदा उठा सकते हो यह सारी चीज़े हम देखने वाले हैं आज के इस वीडियो में तो इस वीडियो को पूरा देखिए तो financially यह 2024 और 2025 में आपके पास दो options है या तो आप old tax regime को select कर सकते हो या फिर new tax regime को select कर सकते हो old tax regime में आपको कई सारे deduction options या फिर exemptions का फायदा मिलता है जिसकी मदद से आप अपना income tax save कर सकते हो दूसी तरफ जो new tax regime है इसमें बहुत ही आपको limited deduction options का फायदा मिलेगा लेकिन इसके जो income tax slab rates है वो reduced tax slab rates है यानि कि आपका जो income tax है वो कम होगा compared to old tax regime के slab rates अब एक बहुत ही important चीज यह है कि old tax regime के हिसाब से अगर आपकी सालाना income 5 लाग या फिर उससे कम है तो आपको कोई भी tax pay करनी की जरुरत नहीं है tax rebate under section 87A के मताबिक जिसकी limit है 12,500 रुपे financial year 24,25 में लेकिन new tax regime में इसकी जो limit है वो 7 lakh रुपीज की है यानि कि 7 लाग रुपे तक आपको कोई भी tax pay करनी की जरुरत नहीं है tax rebate under section 87A के मताबिक जिसकी मदद से आपको 25,000 रुपे तक का tax का rebate मिलता है new tax regime में और अगर हम standard deduction को भी consider करें तो 5,500,000 रुपे तक old tax regime के हिसाब से आपको कोई भी tax pay करनी की जरुरत नहीं है दूसी तरफ new tax regime में standard deduction को apply करके 7.5 lakh रुपीज तक आपका जो income tax है वो 0 रहेगा अगर आप tax rebate under section 87A का फायदा उठाते हो तो यह चीज हम calculation examples के जरीए भी देखने वाले हैं तो चलिए बढ़ते हम अपनी computer screen पे देखते हैं कि Excel calculator आप कैसे use कर सकते हो अपना income tax calculate करने के लिए तो यह वाला Excel calculator हम use करने वाले हैं income tax calculate करने के लिए financial year 2024 और 25 में यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो old tax regime और new tax regime के हिसाब से आपको slab wise details पता चल जाएंगी कि किस तरीके से आपके income और investments पे income tax calculate होता है तो end में हमें income tax पता चल जाएगा और उसमें से अगर आपका कोई refund refund आने वाला है अगर आपने already कोई tax बरा हुआ है TDS के माधियम से तो आपको वो tax refund amount जो है वो भी पता चल जाएगा reference purpose के लिए मैंने यहाँ पे income tax lab rates को भी mention किया हुआ है old tax regime और new tax regime के हिसाब से क्या tax lab rates है वो आपको यहाँ पे पता चल जाएंगे तो दोस्तों example की तौर पे सबसे पहले हम 8 लाग रुपे की income ले लेते हैं तो यहाँ पे हमें सिर्फ 8 लाग रुपे mention करना होगा जैसे कि आप देख सकते हो जैसे ही हमने income को mention किया यहाँ पे आपकी जो भी values है वो automatically update हो गई है old tax regime और new tax regime के हिसाब से अगर आप एक salaried employee या फिर pensioner हो तो आपको जो standard deduction of Rs.50,000 मिलता है वो मिलेगा तो आपको उसको mention करना होगा investments के section में तो दोस्तों by default हमने investments को zero रखा है और अगर आपका कोई भी investment option होता है जैसे कि standard deduction हो गया या फिर section ATC के तहट आप डेड़ लाग रुपे mention कर सकते हो इसके अलावा और भी कई सारे income tax saving options है जो कि मैंने अलग वीडियो में समझाए हुए है इसका link आपको description section में मिल जाएगा तो आप उन investment options को use करके old tax regime के हिसाब से आपका income tax जो है तो जैसे ही हमने 50,000 रुपीज यहाँ पर mention किया investments में as a standard deduction जैसे कि आप देख सकते हो income tax जो है आपका 65,000 हो गया old tax regime के हिसाब से और new tax regime में 31,200 है तो दोसे यह जो standard deduction है यह दोनों ही tax regime में applicable होगा financial year 2024 और 25 में new tax regime में थोड़े से deduction options और exemptions available है तो वो मैंने cover किये हुए है अपनी website के article में तो इस article का link में description section में भी दे दूँगा चाहाँ पर आपको पता चलेगा deductions and exemptions available in new tax regime तो दोसे standard deduction of रुपीज 50,000 available है इसके साथ साथ transport allowance, conveyance allowance और भी कई सारे deductions आप mention करके आपका जो income tax है वो बचा सकते हो new tax regime के हिसाब से तो आप इस article को भी read कर सकते हो अब ये जो 8 lakh की income है और 50,000 रुपीज का जो standard deduction है इसके हिसाब से जैसे की आप देख सकते हो आपकी जो income है वो यहाँ पर mention हो गई दौनों ही tax regime में इसके साथ साथ आपका investments कितना consider हुआ है वो हमने यहाँ पर mention किया हुआ है अब taxable income आपका कैसे calculate होता है तो जो आपकी gross income है यहाँ पर हमने gross income को mention किया है जिसमें से आपका provident fund जो की salary में से deduct होता है public provident fund, fixed deposits या फिर और कोई investment options आप use करते हो उसको minus किया जाएगा तो दोस्तों यह सारे deductions को minus करके जैसे कि आप देख सकते हो अभी के लिए सिर्फ standard deduction of rupees 50,000 को consider किया है तो आपका taxable income होता है 7,50,000 rupees अब यह 7,50,000 rupees पे आपका income tax calculate होता है तो सबसे पहले आपका slab 5% के हिसाब से जैसे कि आप देख सकते हो कि 5,000,000 और 5,000,000 के बीच में आपका 5% का tax calculate होता है उससे पहले जो 0 से लेके 5,000,000 rupees है old tax regime के हिसाब से उसमें आपको कोई भी tax पे करनी की ज़र्वत नहीं है तो दोस्तों यह जो 5% का tax है यह कैसे calculate हुआ है यहाँ पे slab 5% के हिसाब से तो 2,500,000 से लेके 5,000,000 rupees के बीच में आपका 5% calculate करना है हमें तो यह amount का difference होता है 2,500,000 यानि कि जो आपकी 5,000,000 की income है उसमें से सबसे पहले 3,500,000 रुपे को minus किया जाएगा तो इतने amount पे आपको 5% देना होगा तो यहाँ पे हमें amount मिल गया इस चीज़ को हम multiply करेंगे हमारे slab rate के हिसाब से जो की 5% है और divide करेंगे 100 के साथ तो जैसे कि आप देख सकते हो 12,500 का हमारा tax होता है और यही same चीज़ यहाँ पे display की गई है Excel calculator में भी तो यह तोनों slab rates हमने cover कर लिये हैं जहां तक 8,000 की income का सवाल है अब दोस्तों हमारी taxable income 7,500,000 रुपीज है तो next tax lab जो है 20% का जिसके हिसाब से आपको 5,000,000 और 10,000,000 के बीच में 20% का tax देना होगा लेकिन आपकी जो income है वो 7,500,000 रुपे तक है इसका मतलब आपको 5,000,000 स लेके 7,500,000 रुपे तक 20% का tax देना होगा तो ये भी हम calculate कर लेते हैं यहाँ पे आपका चो taxable income है 7,500,000 रुपे है इसमें से आपको 5,000,000 माइनस करने होगे क्योंकि पहले 5,000,000 के लिए हमने already income tax calculate किया है जो कि 12,500 का है 5% के हिसाब से तो यहाँ पे हमने ये minus किया तो हमें 2,500,000 रुपीज का amount मिलता है अब इस चीज़ को हम multiply करेंगे 20 के साथ क्योंकि इसमें 20% का slab rate है यहाँ पे हम multiply करेंगे 20 के साथ और divide करेंगे 100 के साथ तो जैसे कि आप देख सकते हो 50,000 रुपीज का हमारा tax होता है हमारे 1,500,000 के amount पे जो की 20% का tax है तो दोस्ते यही same चीज यहाँ पे mention की गई है 50,000 रुपीज calculation के हिसाब से और इस हिसाब से आपका slab 5% और 20% जो है old tax regime के हिसाब से calculate किया जाता है next slab rate 30% का है तो अगर आपकी सालाना income 10,000,000 के ऊपर जाती है जो कि taxable income है तो आपको 30% का tax देना होगा उस amount पे लेकिन हमारा जो taxable income है वो 7,500,000 इसलिए यहाँ पे 0 का amount mention किया गया है अब दोस्तो बहुती important चीज कि tax rebate under section 87A यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो वो तब applicable होता है जब आपकी सालाना income old tax regime के हिसाब से 5,000,000 या फिर उससे नीचे है यहाँ पे सालाना income का मतलब taxable income है तो अगर आपकी taxable income 5,000,000 या उसस चूट दी जाएगी old tax regime के हिसाब से और new tax regime में अगर आपकी सालाना income 7,000,000 रुपे के अंदर है तो आपको tax rebate maximum 25,000 का मिलेगा जिसकी मदद से आपको tax pay गंडी की ज़रुरत नहीं पड़ेगी तो इस case में क्योंकि taxable income जो है वो 7,500,000 रुपे है तो दोनों ही tax regime में आपको कोई भी tax rebate नहीं मिलने वाला सर्चाज of 10% और 15% तब applicable होता है जब आपकी सालाना income 50,000,000 या फिर 1,000,000 के ऊपर है तो इस case में हमने 8,000,000 रुपे का ही example लिया है इसी के वज़े से ये दौनों amounts भी 0 है इसके साथ साथ 6,000,000 आपको calculate करना पड़ता है तो दोसे ये जो slab 5% और 20% हमने calculate किया है ये दोनों numbers को अगर हम add करें तो इसका sum होता है 62,500 रुपीज अब ये 62,500 रुपीज पे आपको 4% का size pay करना होगा तो यहाँ पे हम multiply करेंगे 4 के साथ और divide करेंगे 100 के साथ तो जैसे कि आप देख सकते हो 2,500 रुपीज का amount आता है जो कि यहाँ पे display किय गया है और इस size को add किया जाएगा आपके सारे जो income tax है calculate किये गए है slab rate के हिसाब से तो 62,500 हमें इस amount में add करना पड़ेगा तो हम यहाँ पे plus करते हैं 62,500 रुपीज जैसे कि आप देख सकते हूँ 65,000 रुपीज का आपका income tax होता है यहाँ पे और यही सेम चीज यहाँ पे mention की गई है 65,000 रुपीज का income tax old tax regime के हिसाब से इसी तरीके से आपका new tax regime के हिसाब से भी income tax calculate होता है तो अगर आप देखो 0 से लेके 3,000,000 रुपे तक कोई भी tax आपको pay करने की ज़रुरत नहीं है लेकिन 3,000,000 से 6,000,000 रुपे के बीच में 5% का tax लागो होगा यानि कि यह ज जैसे कि आप देख सकते हो 15,000 रुपीज का tax होता है यही सेम चीज हमें slab 5% के हिसाब से यहाँ पे mention की गई है अब slab 10% के हिसाब से जैसे कि आप देख सकते हो 6,000,000 से लेकिन 9,000,000 रुपीज तर 10% का tax लागो होगा लेकिन हमारा जो taxable income है वो है 7,500,000 रुपे तो 6,000,000 र क्योंकि 6,000,000 से 7,500,000 के बीच में हमें 10% का tax calculate करना है तो यहाँ पे हमें 1,500,000 रुपे का amount मिलता है इस पे 10% कितना होगा multiply करेंगे 10 के साथ और divide करेंगे 100 के साथ तो जैसे कि आप देख सकते हो 15,000 रुपीज का tax होता है जो कि यहाँ पे mention किया गया है और बाकी की slab rates है व वाले जो amount से वो 0 है यहाँ पे हमें कोई tax rebate नहीं मिलेगा क्योंकि हमारा जो taxable income है वो 7,000,000 के ऊपर है और इसके साथ साथ हमारा 604% जो हो 1200 होता है और यह सारे numbers अगर हम add करें तो यह होता है 31,200 रुपीज जो कि यहाँ पे mention किया गया है तो दोस्तो इस तरीके से यह वा हिसाब से अब हम tax rebate का भी example ले लेते हैं तो समझो अगर आपकी सालाना income 7,500,000 रुपे है तो यहाँ पे हम 7.500,000 रुपीज mention करेंगे और यहाँ पे हम standard deduction of रुपीज 50,000 को रखते हैं as a investment क्योंकि अगर आप salaried employee या फिर pensioner हो तो आपको वो option available रहेगा तो यहाँ पे important ची रुपीजिम के हिसाब से 54,600 रुपीज का tax बनता है लेकिन new tax regime में क्योंकि आपकी taxable income 7,000,000 रुपीज है आपको tax rebate of 25,000 रुपीज मिलता है maximum new tax regime में जिसकी मदद से आपका जो भी tax होता है slab 5% और 10% के हिसाब से जो कि 25,000 है यहाँ पे अगर आप इसको total करो तो आपका ज income tax है वो zero हो जाता है और दोस्तों इसी की मदद से अगर आपकी सालाना income 7,000,000 रुपे है जो कि taxable income है तो आपको कोई भी tax pay करने की जरुरत नहीं है new tax regime के हिसाब से लेकिन old tax regime में यह जो limit है वो 5,000,000 रुपीज की है तो आपको जो income tax है वो pay करना पड़ेगा अगर आप old tax tax regime को select करते हो इस case में और अगर आपको old tax regime के साथ भी zero का income tax रहिए तो आप बागी के investment options को use कर सकते हो ताकि आपका जो taxable income है वो 5,000,000 या फिर उससे नीचे आ जाए तो 7,000,000 के income पे आपको कम से कम 1,500,000 रुपे का investments दिखाना होगा तो 50,000 रुपीज का तो standard deduction हो गया इसक या अलावर 1,500,000 रुपे आप section ATC में mention कर सकते हो तो आपका total reductions हो जाता है 2,000,000 रुपीज और बचा हुओ 50,000 रुपीज आप NPS यानि कि national pension system में आप claim कर सकते हो तो यहाँ पे जैसे हमने 2,500,000 रुपीज मेंशन किया तो आपका taxable income 5,000,000 रुपीज हो जाता है जिसकी मद और example हम ले लेते हैं समझो अगर आपका 10,000,000 रुपीज का income है और आपने सिर्फ standard reduction of रुपीज 50,000 को consider किया है as investments तो जैसे कि आप देख सकते हो old tax regime के इसाप से आपका 1,600,000 रुपीज का income tax होता है और new tax regime में 54,600 रुपीज का income tax होता है इस case में better option यही रहेगा कि आप new tax regime को choose कीजिए क्योंकि यहाँ पर आप कम income tax pay करोगे लेकिन अगर आप किसी भी तरह और investments कर सकते हो तो आपको वो investments यहाँ पर डाल कर चेक करना पड़ेगा कि कितना amount आप इस particular income tax से बचा सकते हो अब दोस्तों यह numbers को verify भी हम कर सकते हैं हमारा income tax calculator है उसको use करके तो सबसे पहल यहाँ पर क्लिक करना है इसके बाद यह वाला home page open हो जाएगा यहाँ पर मैंने calculator का section दिया है तो हम इस section में आएंगे और फिर यह वाला calculator का page open हो जाएगा जहाँ पर कई सारे calculator मैंने आपके लिए बनाए हैं जैसे कि income tax, home loan, SIP calculator, PPF calculator और भी कई सारे calculator हैं तो important चीज यह है कि हम यहाँ पर income tax calculator यूज करेंगे तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ एक new window में हमारा income tax calculator financial year 2024 और 25 ओपन हो जाएगा यहाँ पर बहुत ही आसानी से आपका income tax कितना हो सकता है वो आप जान सकते हो तो यहाँ पर financial year 2024 और 25 सेलेक्ट करते हैं यह और age 0 से लेके 60 year सेलेक्ट करते ह इंपोर्टन चीज यह है कि यहाँ पर salary और फिर pensioner का option है सिर्फ उन्हें ही standard deduction of rupees 50,000 automatically apply हो जाएगा इस calculator में business का option अगर आप select करते हो तो आपको standard deduction of rupees 50,000 नहीं मिलेगा तो यहाँ पर हम income from salary जो है 10 lakh rupees mention करते हैं और जैसे ही हमने नीचे scroll किया जैसे कि आप देख सकते हो old tax regime औ हिसाब से 1,6600 का income tax होता है जो कि यह number के साथ match कर रहा है जो कि हमने Excel calculator में देखा है और new regime के हिसाब से 54,600 का amount होता है जो कि यहाँ पर display किया गया है तो दोस्तों आप यह income tax calculator को भी use कर सकते हो जानने के लिए कि आपका income tax कितना हो सकता है यहाँ पर मैंने deductions का भी section mention किया है तो कई सारे options यहाँ पर available है जो कि आप mention करके आपका income tax save कर सकते हो old tax regime के हिसाब से इसके अलावा आप बाकी के calculator भी use कर सकते हो इस calculator के page पे आपके requirements के हिसाब से और दोस्तों अगर आपको यह Excel calculator download करना है तो इसी calculator के page पे मैंने download income tax Excel calculator financial year 2024 और 25 का link दिया है जहांसे आप Excel calculator download कर सकते हो तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से income tax calculate कर सकते हो इस Excel calculator को use करके आप अपने mobile device पे भी अपना income tax calculate कर सकते हो तो मैंने आपके लिए android app बनाया है जो कि आपको मदद करेगा income tax calculate करने के लिए आपके mobile device पे यह android app आपको play store पे आसानी से मिल जाएगा इसका link मेंने description section में दिया हुआ है आप कौन से टेक्स रेजिम को सेलेक करने वाले हो financial year 2024 और 25 में comment section में मुझे बताइएगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को like कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ आप मेरा टेलिग्राम ग्रूपी जॉइ सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को भी दबाईए ताकि आगे आने वाली ऐसी वीडियो आप देख सकें फिर मिलेंगे किसी और परसन फाइनेंस टॉपिक को लेकर तब तक के लिए आप यह वाले वीडियो देखो